हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तोत्तर काल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो गुप्तोत्तर काल के जानकारी के साधन, गुप्तोत्तर काल का पतन और गुप्तोत्तर काल का शासक कुमारगुप्त, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, यदि आपने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुप्तोत्तर काल। गुप्तोत्तर काल, जिसे उत्तरगुप्त भी कहा गया है, के इतिहास की जानकारी के साधन। गुप्तों के बाद के काल को गुप्तोत्तर, परवर्ती गुप्त, उत्तरगुप्त आदि नामों से जाना जाता है। उत्तरगुप्त वंश के इतिहास को जानने के प्रमुख साधन अभिलेख हैं। इन अभिलेखों का विवरण इस प्रकार से है, देखिएगा। अफसढ का लेख, यह उत्तर गुप्त वंश के आठवें शासक आदित्यसेन के समय का है तथा बिहार प्रांत के गया जिले में स्थित अफसढ़ नामक स्थान से मिलता है तथा इसमें इस वंश के प्रथम शासक कृष्णगुप्त से लेकर आदित्यसेन तक के समय का इतिहास वर्णित है। यह अभिलेख उत्तरगुप्त एवं मौखरी शासकों के संबंधों पर प्रकाश डालता है। देवबर्नाक का लेख, यह लेख बिहार के शाहाबाद जिले के देवबर्नाक नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। 1880 ईस्वी में कनिंघम ने इसका पता लगाया था। इस वंश के शासक जीवितगुप्त द्वितीय ने इसे उत्कीर्ण करवाया था। आदित्यसेन के बाद के तीन शासकों देवगुप्त, विष्णुगुप्त तथा जीवितगुप्त द्वितीय के नामों का उल्लेख मिलता है। अब देखिएगा उत्तर गुप्त वंश की उत्पत्ति। गुप्त वंश के पतन के बाद मगध और मालवा में एक नवीन गुप्त वंश का उदय हुआ, जिसने दो शताब्दियों तक शासन किया। चक्रवर्ती गुप्तों के साथ इस नए वंश के संबंधों के विषय में पर्याप्त जानकारी प्राप्त नहीं मिलती हमें। ठीक है, मगध महाजनपद के उदय के कारण, तो मगध महाजनपद के उदय के कारण हम पहले पढ़ चुके हैं, तो आप पहले वाले वीडियोस को देखिएगा। चक्रवर्ती गुप्त राजवंश से पृथक करने के लिए इस राजवंश को परवर्ती अथवा उत्तरगुप्त वंश कहा जाता है। इस वंश की स्थापना कृष्णगुप्त नामक व्यक्ति ने की थी, अतः इस काल को कृष्णगुप्त वंश के नाम से भी जाना जाता है। परवर्ती गुप्त, गुप्त वंश का सबसे महान शासक आदित्य थे, आदित्य, आदित्यसेन था। गुप्तोत्तर शासक कुमारगुप्त का इतिहास देखिएगा। उत्तरगुप्त वंश का चौथा राजा कुमारगुप्त हुआ, जो जीवितगुप्त का पुत्र था। उसी के काल में यह वंश सामंत स्थिति से मुक्त हुआ। वह एक शक्तिशाली राजा था जिसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की।
अफसढ लेख में उसकी शक्ति की प्रशंसा करते हुए उसे वीरों में अग्रगण्य कहा गया है। उसका प्रतिद्वंदी मौखरी नरेश ईशान वर्मा समान रूप से महत्वाकांक्षी था। ऐसी स्थिति में दोनों में संघर्ष होना संभव था। अफसढ लेख दोनों के बीच युद्ध का चित्रण काव्यात्मक ढंग से प्रस्तुत करता है, जो इस प्रकार है। ईशान वर्मा की क्षीर सागर के समान विकराल सेना को कुमारगुप्त ने युद्ध क्षेत्र में उसी तरह मथ डाला, जिस तरह देवासुर संग्राम में मंदराचल पर्वत द्वारा क्षीर सागर मथा गया था। इससे स्पष्ट है कि युद्ध में कुमारगुप्त विजयी रहा। इस विजय के फलस्वरूप कुमारगुप्त का साम्राज्य गंगा नदी के किनारे पश्चिम में प्रयाग तक विस्तृत हो गया। अफसढ लेख से पता चलता है कि उसने प्रयाग में अपना प्राणांत किया। धंग तथा गांगेय देव जैसे शासकों ने भी इसी तरह से प्राणांत किया था। इस प्रथा को उस समय में पवित्र माना जाता था। इसका विवरण वेनसांग भी करता है। गुप्तोत्तर काल का पतन। आदित्य सेन का पुत्र और उत्तराधिकारी देवगुप्त द्वितीय हुआ। उसने भी परम भट्टारक महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की। चालुक्य लेखों में उसे सकलोत्तरपथनाथ कहा गया है। उसके शासनकाल का कोई लेख नहीं मिलता। इसके बाद विष्णुगुप्त तथा फिर जीवितगुप्त सेकंड राजा बने। इन दोनों के लिए भी परम भट्टारक महाराजाधिराज की उपाधियों का प्रयोग किया गया है, किंतु उनके काल तक अर्थात 725 ईस्वी तक आदित्य सेन द्वारा निर्मित साम्राज्य सुरक्षित बना रहा। देवबर्नाक से जीवितगुप्त का ही लेख मिलता है। वह इस वंश का अंतिम महान शासक था। बीपी सिन्हा के मतानुसार जीवितगुप्त द्वितीय का अंत कन्नौज नरेश यशोवर्मन ने किया। वाक्पतिराजकृत गौडवहो से पता चलता है कि यशोवर्मन ने पूर्वी भारत पर आक्रमण कर मगध के शासक की हत्या की थी। इस मगध नरेश की पहचान जीवितगुप्त द्वितीय के साथ की जानी चाहिए। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने उत्तर गुप्त उत्तर गुप्त काल के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से हम आपको आगे और भी वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।